हे एवरीवन, मैं अनु आज आपको एक बहुत ही ब्यूटीफुल सी सक्सेस स्टोरी सुनाने वाली हूँ। इस स्टोरी को सुनने के बाद आपके अंदर एक पॉजिटिविटी भर जाएगी और अगर आप मुझे अभी सुन रहे हो तो एक बात क्लियरली समझ लो कि आप जो भी चाहते हो मैनिफेस्ट कर सकते हो, क्योंकि अगर एक पर्सन कुछ मैनिफेस्ट कर सकता है अपने लिए तो आप भी कर सकते हो, क्योंकि हम सब के पास बिल्कुल इक्वल पावर्स हैं, हम सबका माइंड बिल्कुल एक है, बस हमें अपनी सोच बदलने की ज़रूरत होती है। और स्टोरी को स्टार्ट करने से पहले मैं एक और बात बताना चाहूँगी कि मैंने एक कोर्स बुक लॉन्च किया है, जिसको अगर आप फॉलो करते हो तो आपकी लाइफ में आपको बहुत बड़े-बड़े चेंजेस दिखेंगे, आपके सोचने का तरीका बदल जाएगा, आपकी लाइफ कम्प्लीटली बदल जाएगी। उसकी इन्फॉर्मेशन उस बुक की मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी उस वीडियो की, आप एक बार उस वीडियो को देखना और फिर आ, सोचना कि आपको अपने लिए क्या करना है। तो चलिए हम अपनी स्टोरी जो है आज वाली स्टार्ट करते हैं। हाय दी, कुछ दिनों पहले ही मुझे आपका यूट्यूब चैनल मिला। मुझे आपके सारे वीडियोस बहुत अच्छे लगे, उनको देखकर बहुत ज़्यादा मोटिवेटेड फील करती हूँ। इसके लिए सबसे पहले मैं आपको थैंक यू बोलती हूँ। आज मैं आपको अपनी सक्सेस स्टोरी शेयर करना चाहती हूँ जो मुझे तीन दिन पहले मिली है। मैं अपने बीएफ के साथ लव मैरिज करना चाहती थी, लेकिन मेरे पापा बिल्कुल इसके अगेंस्ट थे। मेरे पापा मुझे लव मैरिज करने से रोक रहे थे। स्टार्टिंग में जब मुझे पापा से बात करनी थी तो मैं बहुत डर रही थी कि वो मुझे मना ना कर दें, और जब मैंने उनसे बात की तो यही सच हो गया। उन्होंने मुझे मना कर दिया कि मैं लव मैरिज नहीं कर सकती। यहाँ पे मैं रुक कर आपको एक बात बताना चाहूँगी जो भी मुझे सुन रहे हैं कि जिस चीज़ के लिए आप डरते हो उसे अपनी लाइफ में अट्रैक्ट करते हो, तो डरना बंद कर दो, जो होगा देखा जाएगा ऐसा सोचो और डरना बंद कर दो, क्योंकि डरने से कोई फ़ायदा नहीं है। इनफैक्ट आप उस डर को अपनी लाइफ में अट्रैक्ट करोगे। बस ऐसा समझो कि डर आपको सेव करना चाहता है, डर आपके लिए बस एक सेफ्टी के रूप में काम करता है। तो जो भी जब भी डर लगे बस उसको थैंक यू बोलो और उसको वहीं से जाने दो, ज़्यादा उसके बारे में मत सोचो, क्योंकि इनके साथ यही सब हो रहा था। जब ये डर रही थी बात करने में तो इनके साथ यही हुआ। चलिए अब स्टोरी को जो है कंटिन्यू करते हैं। वो आगे लिखती हैं, लोगों के बीच हमारा नाम खराब हो जाएगा और रिश्तेदारों की ताने की वजह से वो मना कर रहे थे। अगर मैं आपको बताऊं तो ये शादी होना इम्पॉसिबल था, लेकिन इन सब में मेरे बॉयफ्रेंड ने मेरा पूरा साथ दिया। मेरे बॉयफ्रेंड की फैमिली मुझे बहुत पसंद करते हैं, उन लोगों ने भी मुझे पूरा सपोर्ट किया। जब मैं मेरे पापा से शादी की बात की तो उन्होंने जब मना किया तो हमारे बीच छोटी फाइट भी हो गई।
उसके बाद मैं बहुत रोई और बहुत परेशान हो गई क्योंकि सब कुछ अच्छा होते हुए भी मेरी शादी मेरे बीएफ से नहीं हो पा रही थी। मुझे law of attraction के बारे में पहले से पता था तो मैंने इसको अपने शादी के लिए यूज़ करना शुरू कर दिया। मैं हर रोज़ विजुअलाइज करती थी कि मेरे पापा सामने से आकर कह रहे हैं कि तुम शादी कर सकती हो जिससे चाहो, तुम्हारी खुशी में ही मेरी खुशी है। इसके अलावा मैं कुछ भी नहीं करती थी। मेरे अंदर विश्वास था कि पापा ऐसा ज़रूर कहेंगे और मेरी शादी मेरे बीएफ से ही होगी। मुझे मेरे बॉयफ्रेंड की वजह से पॉजिटिव फील होता था और उसकी फैमिली भी मुझे प्यार देती थी, तो मैं बहुत ज़्यादा पॉजिटिव फील करती थी। और कुछ ही दिनों बाद जब पापा मुझसे शादी की बात कर रहे थे तो उन्होंने मेरे बीएफ के बारे में मुझसे पूछा। मैंने खुशी से उन्हें सब कुछ बताया और वो मेरे बीएफ की फैमिली से मिलने के लिए तैयार हो गए। मेरे बीएफ की फैमिली ने मेरे पापा को समझाया और पापा शादी के लिए मान गए। यूनिवर्स ने मेरी विश पूरी कर दी। मैं बस इतना ही जानती हूँ कि जब कुछ भी ना समझ में आए और आपके हाथ में कुछ ना हो तो सब कुछ भगवान पर छोड़ देना चाहिए और विश्वास करना चाहिए कि सब कुछ ठीक हो जाएगा। मैंने यही किया और मेरा आज सब कुछ ठीक है। Love you universe and God. दी मैंने आपकी कोर्स बुक भी ली है, मैं उसको फॉलो भी कर रही हूँ। जब से फॉलो करना स्टार्ट किया है तब से माइंड पीसफुल हो गया है और पहले से ज़्यादा पॉजिटिव रहने लगी हूँ। पहले ऐसा कभी नहीं था। पहले लोगों की ज़रूरत थी जो मुझे पॉजिटिव फील करवाते थे। अब मैं खुद पूरे दिन पॉजिटिव रहती हूँ। ये आपका बेस्ट गिफ्ट था। Thank you दी हमारे लिए इतना सब करने के लिए। और आप मेरी तरफ से सबको मैसेज देना कि सब कुछ सही हो जाता है टाइम के साथ, बस भगवान पे और यूनिवर्स पे ट्रस्ट करो। वाह, देखा आपने कितनी प्यारी सी सक्सेस स्टोरी थी इनकी। इनके विश्वास को देखकर मुझे बहुत खुशी हुई। इनका जो माइंड था वो पीसफुल क्यों हुआ? क्योंकि इन्हें जो है विश्वास है यूनिवर्स पे, अपने भगवान पे कि इनके साथ सब कुछ अच्छा होगा। आप लोगों को भी अपने अंदर इस विश्वास को जगाना है कि आप जो भी चाहते हो वो आपको मिलेगा, उसका इंतज़ार करो, वो आपका ही है, तभी आप उसे चाहते हो। तो आप बस, आपको बस भगवान पे, अपने यूनिवर्स पे ट्रस्ट करना है। यूनिवर्स और भगवान हमेशा आपके साथ है, गॉड हमेशा आपके साथ है, मैं भी आपके साथ हूँ। बस इस बात पर विश्वास करो और अपने आप से प्यार करो, जितनी ज़्यादा अच्छी बातें हों अपने आप से करो। हमने रिलेशनशिप के लिए एक वर्कशॉप स्टार्ट की है जो कि लास्ट वर्कशॉप होगा रिलेशनशिप और सेल्फ लव, उसमें फोकस्ड रहेंगे और भी लाइफ के सारे एरियाज के लिए सिखाए जाएंगे जो कि बहुत ही कमाल का होने वाला है। तो अगर आप उसको ज्वाइन करना चाहते हो तो मुझे मेल करो या Instagram पे मैसेज करो। मेरे कोर्स बुक के लिए भी आपको सेम प्रोसेस करनी है, Instagram पे मैसेज करना है या फिर मेल करना है।
और हमारा एक व्हाट्सएप ग्रुप भी है, उसके लिए भी आपको सेम चीज़ करनी है, या तो Instagram पर मैसेज करो या फिर मुझे मेल करो। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखना। मैं आपसे बहुत प्यार करती हूँ and God bless you all.